आप सुन रहे हैं समचार एजेंसी आफ इंडिया की साई नियूज में आडियो बुलेटिन नमस्कार आप सुन रहे हैं समचार एजेंसी आफ इंडिया की साई नियूज की समचार शंकला में मंगलवार 20 अक्टूबर 2020 का प्रादेशिक आडियो बुलेटिन अब आप रिना सिंग से समचार सुनिए मंत्री इमर्ती देवी के लिए पूर्व सी एम कमलनात द्वारकी गई टिपणी से कॉंग्रेस की मुश्किलें बढ़ती जा रही है मंत्री इमर्ती देवी ने कहा है कि कमलनात और राजय सिंग पर F.I.R. यहारीजन एक्ट दर्ज नहीं हुआ तो अपनी जान दे दूँगी मैं कारवाई के लिए धरने पर बैठूँगी वही सांसद जोतिरादेती सिंधिया ने सौंबार दोफर सुर्खी, सांची और अशोग नगर में सभा को संबोधित किया इस दौरान सिंधिया ने कहा महिला घर की अस्मिता है, माटी की अस्मिता है कमलनात दलित महिला को आइटम कहते हैं, अजय सिंग कहते हैं इमर्ती को जले भी बनाए उन्होंने देवी देवताओं को कलंकित किया है, इसका बदला लेना होगा मंगलवार को भाजपा अनुसुचित जाती मोर्चा ने भी कमलनात के बयान का विरोध करते हुए सड़क पर उतर किया राजधानी मोपाल के कलेक्टर चोराहे पर कारेकरताओं ने आइटम गल बनकर चोराहे पर डांस करते हुए विरोध जताया इस दोरान एक कारेकरता ने कमलनात का मुखोटा पहन कर डांस किया वहीं दूसरे ने दिगविजय सिंग का मुखोटा लगा कर डांस कर रहे कारेकरता पर रुपिय उड़ाए अगर आप बिजली का बिल भरने में देर करते हैं तो ये खबर आपके लिए ही है बिजली कमपनी ने बिलिंग शैडूल और सौफ्ट वेर में बदलाव किया है इस बदलाव के तहट आप से भूखताओं को जिस महीने बिजली बिल मिलेंगे उसकी ड्यू डेट यानि बिल जमा करने की अंतिम तारीख भी उसी महीने की ही रहेगी यानि की अगले महीने बिजली का बिल भरते हैं तो इसे लेट माना जाएगा जानकारी के लिए बता दें कि अभी अक्तुबर के एडवांस बिल 20 सितमबर को डिये जाते थे इसमें अगस्त के 10 दिन और सितमबर के 20 दिन गिन लिये जाते थे साथ ही साथ इस बिल की due date अक्टूबर में होती थी इससे वो बहुकताओं को तीन महने के दिनों के गणित को लेकर इस्थिती क्लियर नहीं रहती थी लेकिन अब बिजली बिल का महिना अक्टूबर है तो उसमें due date भी अक्टूबर की ही रहेगी हर महिने एक तारीक से 18 तारीक तक रीडिंग और बिलिंग होगी बिजली कंपनी ने ये कदम उर्जा विभाक की प्रमुक सचिव संजय दुबे की निर्देश पर की है प्रमुक सचिव दुबे ने बताया कि अभी तक बिलिंग शेडूल 45 दिन का था अब उसे वास्तविक खपत के आधार पर 30 दिन का कर दिया गया है सावेर विधान सभा उचुनाव में भाजपा उमीदवार तुलसी सिलावट के समर्थन में कमपेल में चुनावी सभा में सांसद जोतिरादिती सिंधिया के निशाने पर कमलनाथ वा दिगविजय सिंग रहे इस दोरान सिंधिया ने कहा बचपन में सिखाये जाता था जूट बोले कवगा काटे मैं काला कवगा हूँ, कमलनाथ दिगविजय सिंग जूट बोलेंगे तो मैं उन्हें काटूंगा वहीं सिंधिया ने पहली बार अपनी चुनावी सभा में सोनिया गांधी का जिक्र किया जोतिरादित्य सिंधिया ने कहा कॉंग्रेस की सरकार में युवाओं के लिए सोचा था, महिलाओं के लिए सोचा था, अन्यदाता और किसानों की बात की थी लेकिन जब बादक खिलाफी के चलते उनके साथ धोका हुआ तो मैंने कॉंग्रेस को छोड़ दिया जोतिरादित्य सिंधिया भाजपा में शामिल होने के बाद भी कभी कॉंग्रेस के शीर नेत्रतों पर हमला नहीं किया सिन्धिया ने सोनिया गांदी को लेकर कहा कongres की सरकार में भर्हेश्टा चारवा और ट्रांसपर उद्दैोग को लेकर एक मंत्री को सोनिया गांदी को चिठ्थी लिखनी पड़ी थी वह बोले एक कमलनात की सरकार थी जिसने वादे नहीं निभाए एक शिवरा सिंग और भाजपा की सरकार है जिसने कमाल की सरकार विशेशा के पहले ही इस बात का अंदेशा जता चुके हैं कि अगर इस बार दीपवली पर पहले की तरह आतेश बाजी हुई तो ना केवल वायू प्रेदूशन बढ़ेगा बलकि इसके साथ कोरोना वायरस का संक्रवन भी तेज हो सकता है। कोरोना संक्रमन तेज हो सकता है। ऐसे में जवलपुर के लोगों ने नैशनल ग्रीन ट्रिबुनल में एक जन्हे तियाची का दायर कर पटाकों पर पूरी तरह से पाबंदी लगाने की मांग की है। कि नामग स्थान पर एक छोटी नदी के किनारे या पेड़ मौजूद है। किसान अमरलाल के खेत में त्रिशूल आकार लिए पांच तहनियों वाला या चीन्द का पेड़ अब आस्था का केंद्र बन गया है। इस स्थान पर भोलेनात की प्रतिमा विराजमन की गई है जहां दूर दूर से ग्रामीड अपनी मनोतियां लेकर आते हैं। माननिता है कि इस दुरलब चीन्द के पेड़ की पांच या तीन परिक्रमा लगाने से कई बीमारीय ठीक हो जाती है। लोग इसे पंच मुखी नागेश्वर के नाम से भी जानते हैं। अब CBSE की तरज पर मद्परदेश बोर्ड के पहली से आठवी तक के बच्चे भी हर विशाय में प्रोजेक्ट वर्थ करेंगे। स्कूल शिक्षा विभाग ने इसके पांट करम में बदलावकर फिर से पुनर योजित कर दिया है। अब हर विशाय में 40 फिजदी कोर्स को प्रोजेक्ट आधारित किया गया है जिसे विद्यार्थियों को ग्रह कारे में तैयार करने के लिए दिया जाएगा। वहीं 60 फिजदी कोर्स कक्षा आधारित होगा जिसे ऑनलाइन पढ़ाया जा सकता है। यह नेड़ा इसकूल शिक्षा विभाग ने कोरोना महमारी को देखते हुए किया है। इस सत्र में अब तक इसकूल नहीं खुले हैं। दीपवली के बाद इसकूल खुलने की संभावना है लेकिन वो भी सब्ताह में 2-3 दिन ही बच्चों को बलाया जाएगा। ऐसे में सिर्फ तीन माह में कोर्स पूरा करना मुश्किल होगा। इसके लिए विभाग ने पहली से आठवी तक के 40 पीज़दी पाठिक्रम को ग्रह कारे पर आधारित कर दिया है। जिससे विद्यार्थी इसे घर पर ही पूरा करें। इस समंध में राज्य शिक्षा केंद्र ने पाठिक्रम को पुनार योजित कर वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है। सभी जिले के स्कूलों में निर्देश जारी कर दिये हैं। बता दे कि सामाने दिनों में स्कूल 200 या 220 दिन लगते हैं। इस बार 100 से भी कम दिन लगने वाले हैं। राजधानी भोपाल में भगवान शिव की चोरी का मामला सामने आया है। मंदिर समीती ने तीन दिन की पूजा पाट के बाद मंदिर के लिए बनाए गए चबूत्रे पर जैपूर से लाई गई शिवलिंग और नंदी के स्थापन की थी। देर राब तक भक्त वहां मौजूद रहे थे। सुबह 6 बजे वहां पहुँचने पर भगवान और नंदी गायपते। समीती ने इस मामले में एक पटवारी और जमीन पर कबजा करने वाले पक्ष पर आरूप लगाए है। इलाके में नाले की जमीन के कबजे का विवाद पहले से ही नयायलय में चल रहा है। करोंद निवासी सुरेंद्र मीडा ने बताया कि करोंद शेत्र से लगे पिपलिया बाज खा में उनकी जमीन है। इस पर जैपुर से करीब 22,000 रुपे की कीमत का शिवलिंग लाय गया था। लगतार तीन दिन तक पूजा पाठ के बाद सुमवार दो फर 11 बजे से लेकर 12 बजे की बीच स्थापना की। इस दोरान पटवारी ने मूर्ती को हटाने को कहा। मैंने उनसे कहा कि यह मेरी जमीन पर है। इस पर उन्होंने प्रिशासन की मदद से इसे हटवाने की धमकी भी दी थी। सुरेंद ने बताये की रात करीब धाई बजे तक हम वहां रहे। लेकिन बारिश होने के कारण जाना पड़ा। मंगलवार सुबह छे बजे मौके पर कहुचे तो नंदी और शिवलिंग गायब थे। उन्होंने पुलिस से इसकी शिकायद भी की है अब इस मामले में विवाद बढ़ने लगा है। नवरात्री में लगतार तीसरी साल मा चामुंदा की चरण पकारने के लिए चंबल नदी मंदिर परिसर तक आ गई। रविवार सौंबार की रात हुई करीब दो इंच बारिश से चंबल नदी का पानी बढ़ गया। इससे सौंबार सुबह चामुंदा माता मंदिर का परिसर डूब गया। इस कारण छोटी पुलिया पर सुबह से ही माता की प्रतिकात्मा प्रतिमा रखकर सरदालूओं के दर्शन की ववस्ता की गई। पिछले वर्ष नवरात्री के आठ दिन मंदिर में पानी भरा था। आकरी दिन मंदिर पानी मंदिर से उतरा था। पुजारी सोहन गुरू ने बताया रात नौ बजे से पानी धीरे धीरे उतरने का करम शुरू हुआ है। हाला कि एहत्यात के तौर पर अभी दो दिन मंदिर खोलने की संभावना नहीं है। समचारों के बीच में हम आपको यह जानकारी भी दे दें कि मौसम के अपडेट जानने के लिए समचार एजेंसी ऑफ इंडिया के चैनल पर रोजान अप्लोड होने वाले वीडियो जरूर देखें। मौसम से समचार एजेंसी ऑफ इंडिया के दौरा अब तक मौसम के जो पूरवा नुमान जारी किये गए हैं वे 95-99 फीजदी तक सही साबित हुए हैं। विजया दश्मी 26 अक्तुबर को है। शहर में करीब 13 प्रमुक इस्थानों पर रामर देहन होता है। लेकिन भेल गोविंदपुरा दशेहरा मैदान में इस बार रामर देहन नहीं होगा। गोविंदपुरा दशेहरा महोत्साव समीती का कहना है कि ऐसे हालात में शोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराना मुश्किल है। वहीं विक्तन मार्केट में दशेहरा उत्साव को लेकर बैठक में निर्णाय होना बाकी है। इसके अलावा शहर में दशेहरा उत्साव मनाया जाएगा लेकिन छोटे रूप में, शहर में सबसे बड़ा रावन कलिया सोत में बनाया जाएगा, जिसकी उचाई 50 फीट रहेगी, इसके साथ मेगनाद और कुमकर्ण के 30-30 फिट के पुतले बनाये जाएगे, समितियों का कहना है कि एक-दो अतितियों को छोड़ कर हमने किस आमजन को आमंतरित नहीं किया है, सिर्फ समितियों के सदसी ही उत्सव में शामिल रहेंगे आप सुन रहे थे रीना सिंग से समचार एजेंसी आफ इंडिया की साई न्यूज में, मंगलवार 20 अक्टूबर का प्रादेशिक ऑडियो बिलेटिन बुदवार 21 अक्टूबर को एक बार फिर हम आउडियो बिलेटिन लेकर हाजिर होंगे अगर आपको यह आउडियो बिलेटिन पसंद आ रहे हों तो आप इने लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें सब्सक्राइब कैसे करना है, यह हर वीडियो के आखिर में हम आपको बताते हैं, फिलहाल इजाज़त लेते हैं, नमस्कार नोचकार दोस्तों हम आज बताने जा रहे है कि समाचारे जिन से फिक आइडिया часनु और समाचारे जिन से फिक हम आपको किस तरह सब्सक्राइब करना है सबसे पहले आप अपना ब्राउज़र कोल ये या तो ब्राउज़र कोलीगे या फिर आपके पास YouTube काैप होगा उसे खोल इए ये या तो ब्राउज़र में हैं साइड में यहां आपको लॉग इन करना होगा लॉग इन करने के बाद आप इसमें टाइप करिए इस जो आपका जे इसके अंदर एल आई एम टी वाई के एच ए आर ए आप टाइप कीजिए जैसे आप यह टाइप किरते हैं यह लिम्टी खरे खुल जाता है आप देखिए यहां लाल रंग का यह बना हुआ है आप इस पर जैसे ही क्लिक करिए यह अब आपके सामने यह सब्सक्राइब बटन आ रहा है इसमें आप इसको दबाईए जैसे ही आप यह सब्सक्राइब बटन को दबाएंगे यह इसका रंग लाल नहीं रह जाएगा इसके बाजू में देखिए घंटी का बटन बेल जो है बेल को आप पुश करिए बेल में नोटिफिकेशन आप आल कर दीजे जैसे ही आप नोटिफिकेशन आल पुश करते हैं आप समचार Regency of India की इस चैनल को सब्सक्राइब कर देते हैं अब हम आपको बताते हैं समचार Regency of India के अगर होम में आप देखेंगे तो होम में आपको शुरू के चार पाँच जो वीडियों हैं वो आपको दिखाई देंगे इसके वीडियो में अगर आप जाएंगे तो वीडियो में आप देखिए अभी तक जितने भी वीडियो अभी तक डले हुए हैं सारे के सारे वीडियो आपको इसके अंदर दिखाई दे जाएंगे आप जो भी वीडियो चाहें आप इसको जो भी वीडियो आप चाहते हैं उस वीडियो को आप चाहें तो क्लिक करके खोल सकते हैं उसे आप देख सकते हैं यह उधारन के लिए हम आपको बताते हैं जैसे मालीजे यह आपको मौसम का अपडेट है यह यह आप खोल के देखिए बुंदेली लोग गीत, हास्य, साइन यूज, कार्टून्स, वैदर अपडेट, आडियो बुलेटिन, लिम्टी की लाल टेन, एक विशेश प्रोग्राम इसमें होता है, वीडियो न्यूज, रिलीजियस, फार्मूलास, जो भी बच्चों के उपयोग के लिए, स्पेशल कविताएं, सिटीजन रिपोर्टिंग, आर्किटेक्शर, डेली न्यूज, अपील, अगर किसी की दोर अपील की जा रही है, तो वो वाइस न्यूज, मीडिया मीमान सा, हिंद गजट की सुर्खियां और अदर्स में बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, इसके बा वरी गटनाओं समसामे एक विशों पर चर्चाएं, आडियो बॉलेटिंस, मौडम मौसम के अपडेट, स्टुएंट्स के लिए जानकारिया मनोरंजन आदी को इस्तान दिया जाता है, समचार बेजने के लिए एमेल लाइम टीवाई के एचे आरी अट दरेट जीमेल सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्त मित्रियारों को कराएं ताकि जैसे ही आप सब्सक्राइब करते हैं, सब्सक्राइब करने के बाद इसमें जितने भी वीडियो आएंगे वो तुरंत आपने चुकि यह बैल आईकॉन जो हमने आपको दिखाया है, बैल आईकॉ आपने पुश किया हिस्ति जितने भी वीडियो आएंगे वो सारे के सारे वीडियो आपको ततकाल मिल जाएंगे, नमस्कार